जी नमस्कार, आज हम स्टार्ट करेंगे सेवेंथ क्लास का थर्ड लेसन जो कि सिविक्स का है। सिविक्स का third lesson C I C third lesson है जो कि एनसीईआरटी की सीरीज चली है, उसका थर्ड लेसन है और ये सेवन्थ क्लास की एनसीईआरटी चली हुई है फिलहाल जो चली हुई है। अच्छा, राज्य शासन कैसे काम करता है, जो राज्य में शासन है वो कैसे काम करता है, इसके बारे में ये पूरा लेसन है कि जैसे हमने इससे पिछले वाले जो हम सिविक्स कर रहे थे सिक्स क्लास की, जब हम सिक्स क्लास की सिविक्स कर रहे थे उसमें पढ़ा था कि क्या होता है कि जो राज्य है वो तीन स्तरों पर कार्य करता है। एक तो स्थानीय स्तर होता है, एक राज्य स्तर होता है, एक केंद्र स्तर होता है। स्थानीय स्तर जिसमें गांव के स्तर पर काम करता है, फिर राज्य के स्तर पर काम करता है, फिर केंद्र के स्तर पर। ये बात हमने पिछले जो इससे पहले वाले लेक्चर में अच्छे से पढ़ी थी। यहाँ पर जैसे यही बताया है कि इलेक्शन के टाइम पे कैसे वोट डाले जाते हैं, कैसे वो लोग वोट डाले जाते हैं, किस प्रकार अपने विधायक चुनते हैं। फिर विधायक कौन होता है, विधायक होता कौन है? विधायक मतलब M L A, member of legislative assembly. यहाँ पर बताया मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली को ही एम एल ए कहा जाता है, एम एल ए कहा जाता है। फिर जो ये लेसन है इसमें हिमाचल प्रदेश का एक ये लगा लो कि एक ब्यौरा प्रस्तुत किया गया है कि हिमाचल प्रदेश में कितनी सीट्स हैं, कैसे इलेक्शन हुए, ऐसे ये बताया गया है कि हिमाचल प्रदेश में 68 जो निर्वाचन क्षेत्र हैं, क्षेत्र हैं वहाँ पर निर्वाचन क्षेत्र क्या होता है? निर्वाचन क्षेत्र से जनता एक प्रतिनिधि चुनती है जो विधानसभा का सदस्य या विधायक बन जाता है। जो जैसे हम वोट डाल के जिसको जितवाते हैं और वो एक एमएलए बन जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? विधायक कहा जाता है। और जो जिस क्षेत्र से वो चुना जाता है उसको निर्वाचन क्षेत्र कहा जाता है। इसके बारे में यहाँ पर वही एमएलए के बारे में ही बताया था और इसमें यही बताया था। अच्छा, फिर ये बताया है कि जो जिस राजनीतिक दल से विधायक आधे से अधिक निर्वाचन क्षेत्र में जीत जाते हैं वो दल जो है बहुमत में आ जाता है। किस में आ जाता है? बहुमत में आ जाता है, बहुमत में आ जाता है और फिर वही दल सत्ताधारी दल बन जाता है। फिर जिससे जो दल आ, उससे कम वाली सीट आ, कम क्षेत्रों पर सीट ले पाता है तो फिर उसको क्या कहा जाता है? उसको विरोधी पक्ष कहा जाता है।
यहाँ इस पेज पर मतलब वो हिमाचल प्रदेश का ही वो बताया है कि इसमें कौन सी बीजेपी जीत गई थी। इसमें बीजेपी जीत गई थी 44 जो सीट है वो लेके आई थी, उसके बारे में बताया। पर मेन जो इसमें है ये बताया कि ये वाली बातें हैं जो जो इसमें एक अलग से उसमें दे रखी हैं, बॉक्स टाइप में दे रखी हैं कि राज्यपाल कौन होता है। जो राज्य का प्रमुख होता है वो राज्यपाल कहलाता है, जिसकी नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा सुनिश्चित करने के लिए की जाती है कि राज्य सरकार संविधान के नियम और अधिनियमों के अनुसार अपना कामकाज चला रही है या नहीं। मतलब वो एक देखभाल करने वाला, देखभाल करने वाला होता है। जो राज्यपाल होता है, जो केंद्र की तरफ से ये देखता है कि जो राज्य सरकार है वो संविधान के नियमों के अनुसार कानून सही आ, सही से शासन चला रही है नहीं। फिर जैसे एक सत्ताधारी दल की बात कर रखी है कि कौन होता है सत्ताधारी दल, जिसकी सत्ता एक टाइम पे चली होती है वो सत्ताधारी दल होता है। कई बार सत्ताधारी दल किसी एक पार्टी का न होकर जैसे गठबंधन की सरकार बन जाती है, तो गठबंधन की सरकार में एक दल ना होकर क्या पता दो तीन इकट्ठे होकर सत्ता को चलाते हैं, उसको क्या कहा जाता है, सत्ताधारी दल कहा जाता है। विधानसभा में बहस कैसे होती है वही बता रखा है कि कैसे एक विधायक अपना मत देता है, फिर दूसरा विधायक अपना मत देता है, फिर उस पर जो विषय होता है उस पर चर्चा होती है। और फिर शासन की कार्य प्रणाली, शासन की कार्य प्रणाली के बारे में बताया है कि आ, कैसे शासन में कार्य प्रणाली काम करती है। केवल विधानसभा में ही सरकार के काम के बारे में टीका टिप्पणी और सरकार की कार्यवाही करने की मांग नहीं की जा, की जाती। आप नियमित रूप से जैसे अखबार हैं, टीवी चैनल है या फिर अन्य संगठन है, उनके द्वारा भी ये बातें करते हुए देखते हैं कि कैसे हमारे एक टाइम पे लोकतंत्र कैसे काम कर रहा है, कैसे चल रहा है, किन किन कामों पर जो बहस होती है कि किन किन कामों पर आ, काम किया जा रहा है, ऐसे ये सभी काम काम चलते रहते हैं। इस पेज पर कुछ खास नहीं दिया गया, वही जो बातें हैं कि एमएलए क्या करते हैं क्या नहीं करते, उस वही बातें दी गई हैं। फिर एक वॉलपेपर के बारे में बताया है। वॉलपेपर जैसे आज के दुनिया में शायद वॉलपेपर ऐसा वर्ड होगा जो शायद ही ऐसा कोई हो जिसने नहीं सुना हो, कि कोई ऐसा पेपर बनाना जो वॉल पे चिपका दिया जाता है और कुछ भी एक विषय के बारे में लिखकर इसके ऊपर वॉलपेपर बना दिया जाता है। इसमें जैसे क्लास के बच्चे हैं।
ये वॉलपेपर बना रहे हैं, उसके बारे में बात किया है। फिर 2006 में जो महामारी फैली थी डेंगू, डेंगू करके, जो कहाँ फैली थी? हिंडन जिला, उत्तर प्रदेश का हिंडन जो जगह है गाजियाबाद में, वहाँ पर 2006 में डेंगू की महामारी के विषय में जो बच्चों ने वॉलपेपर बनाए थे, ये उसके बारे में बताया है कि ये जो वॉलपेपर है उस टाइम पे बना हुआ था। इस लेसन में बस इतना ही है। जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।